जय श्री कृष्णा दोस्तों, आप सभी का मोस्ट वेलकम है आपके इस चैनल पर। दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि जिन पुरुषों की कुंडली में जीवन में दो पत्नी के योग बन जाते हैं या दो विवाह के योग बन जाते हैं, वो किस प्रकार से बनते हैं, किस ग्रह के कारण बनते हैं, क्या ऐसा योग कुंडली में होता है जन्म जात योग कुंडली में, लग्न कुंडली में कि दो विवाह होते हैं या दो पत्नियां उनके पास में होती हैं। वैसे तो दोस्तों दो विवाह के योग और दो पत्नियों के योग ये अलग-अलग योग हैं, लेकिन आज हम इसमें दो पत्नियों के योग का कारण हम जानना चाहते हैं कुंडली में, और आइए इस पर डिस्कस करते हैं, विश्लेषण करते हैं इसको। मैं हूं दोस्तों आपका मित्र Astrologer Sunil Shastri और आप देख रहे हैं ज्योतिष से संबंधित कुछ विशेष और एडिशनल जानकारियां। दोस्तों आइए प्रारंभ करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस करें, ताकि दोस्तों आपको इस तरह के और भी इंटरेस्टिंग जानकारियां आपको प्राप्त होती रहे समय-समय पर। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों दो पत्नी के योग जिन पुरुषों के जीवन में या फिर कुंडली में बनते हैं, उसके लिए उसका विश्लेषण करने के लिए मैं आपको तीन कुंडलियों के माध्यम से, ग्रह के माध्यम से समझाऊंगा, तीन प्रकार से। तो आपके सामने तीनों कुंडलियां हैं और तीनों, तीनों कुंडलियों में ग्रहों का विश्लेषण हम यहाँ पर करेंगे दोस्तों। और मैं आपको बता देना चाहता हूं कि पुरुषों की कुंडली में दो पत्नियों के योग का कारण या फिर, अ, इसमें जो है रोल पूरी तरह से शुक्र का होता है। जी हाँ, ग्रहों के मध्य दैत्य गुरु जो शुक्र है, शुक्र का ही रोल पुरुषों के जीवन में या कुंडली में होता है, जिसके कारण जो है दो पत्नियों का योग व्यक्तियों की कुंडली में या जीवन में बनता है। दोस्तों जब शुक्र किन्हीं दो या तीन शुभ ग्रहों के साथ में बैठा हो या फिर दो या तीन या चार क्रूर ग्रहों के साथ में बैठा हो, आप दूसरी कुंडली में देख रहे हैं, या फिर तीसरा प्रकार ये हो सकता है कि जब शुक्र सौम्य ग्रह और क्रूर ग्रह दोनों ग्रहों के साथ में बैठा हो। ये तीन प्रकार है। इन्हीं तीन प्रकारों से जानेंगे हम कि यहाँ पर जो शुक्र का रोल है और शुक्र किस प्रकार से दो पत्नियों को प्रदान करता है पुरुषों को, तो वो किस प्रकार से, आइए जानते हैं दोस्तों। इसमें आप देख पाएंगे दोस्तों कि पहली कुंडली जो है इसमें जो है आ, सूर्य और बुध के साथ में शुक्र यहाँ पर विराजमान है, शुक्र बैठे हुए हैं। तो ये है सौम्य ग्रह और क्रूर ग्रह। क्रूर ग्रह सूर्य है, सौम्य ग्रह बुध है। तो सौम्य ग्रह और क्रूर ग्रह इन दोनों के मध्य जो है शुक्र यहाँ पर बैठा हुआ है। जैसे कि मैंने आपको तीन प्रकार बताए थे, उन्हीं तीन प्रकार में ये एक प्रकार है। सौम्य ग्रह और क्रूर ग्रह जब दोनों के साथ में शुक्र बैठा हो, क्योंकि शुक्र ही पुरुषों के वैवाहिक जीवन का अधिपति है और शुक्र ही पत्नियों से संबंधित फल को देता है, तो शुक्र यहाँ पर सौम्य और क्रूर ग्रह दोनों के साथ में युति बना करके बैठा हुआ है। अभी देखिए दोस्तों, यहाँ पर होता क्या है, जब शुक्र सौम्य और क्रूर ग्रहों के साथ में बैठता है तो ये ऐसी स्थिति बना देता है और इस स्थिति के अनुसार जो है व्यक्ति के जीवन में एक पत्नी के अलावा भी संबंध स्थापित होते हैं और वो संबंध जो है अपने घर से, जैसे कि आपने डायलॉग सुना होगा, घर वाली और बाहर वाली, तो इस तरह के योग जिनकी कुंडली में होते हैं वो इस तरह के संबंधों से बंधे हुए होते हैं, या फिर आप ये कह सकते हैं कि ऐसे व्यक्तियों के कुछ अवैध संबंध भी होते हैं, या फिर चुपके चुपके कुछ ऐसे पत्नी के योग होते हैं एक से अधिक, जो कि व्यक्ति निभाता है बाहर वाली या घर वाली के रूप में। तो दोस्तों, एक से विवाह तो हो ही रखा है ऐसे व्यक्ति का, लेकिन फिर भी ऐसे कारण बन जाते हैं ऐसे व्यक्तियों की कुंडली में कि किसी झगड़े के कारण जीवन में, या फिर पत्नी से किसी प्रकार की दूरी हो ऐसे व्यक्ति की, इस कारण के वश, या फिर किसी असमंजस में। कई बार ऐसा होता है कि पत्नी दूर होती है, पति पत्नी में दूरी बनी होती है, तो उसके कारण जो है पति जो है वो असमंजस में होता है कि वो साथ में रहेगी या नहीं रहेगी। इस प्रकार से जो है असमंजस पैदा हो जाता है, जिसके कारण जो है व्यक्ति को विवाह करना पड़ता है या दूसरा विवाह हो जाता है। तो ये दूसरी पत्नी का योग ऐसे व्यक्तियों के जीवन में कई बार बन जाता है, लेकिन ऐसा योग कम ही होता है।
तो जैसे ही दूसरी पत्नी का योग बना ऐसे व्यक्तियों के जीवन में, तो क्या होता है, कभी-कभार इस तरह का योग हो जाता है ऐसे ग्रह वालों को कि एक पत्नी दूसरी पत्नी ले आए, लेकिन पता लगा कि पहली पत्नी भी संग में आ गई। तो इसका फिर जो है यहाँ पर दो पत्नियों के योग बन जाते हैं। दो पत्नियों के साथ में व्यक्ति व्यतीत करता है अपने जीवन को। या फिर इसमें एक और कारण बनता है जो कि ना के बराबर होता है, और वो होता है डाइवोर्स का, तलाक का कारण भी बन सकता है। यह सूर्य, शुक्र और बुध की युति, यानी कि सौम्य ग्रह और क्रूर ग्रह दोनों के साथ में जब शुक्र बैठता है तो इस तरह के जो मैंने आपको वार्तालाप बताई, इस तरह का योग और संबंध ऐसे व्यक्ति के जीवन में बनता है। अब हम बात करेंगे दूसरी कुंडली की। तो दूसरी कुंडली में दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर बृहस्पति और बुध ये दोनों सौम्य ग्रह है, शुभ ग्रह है, और इन्हीं शुभ ग्रहों के मध्य जो है यहाँ पर शुक्रदेव बैठे हुए हैं। तो जैसे कि मैंने कहा कि यहाँ पर दो पत्नियों का योग का कारण या फिर इसका रोल निभाते हैं शुक्र। शुक्र की वजह से ही ऐसा होता है। तो शुक्र यहाँ पर सौम्य ग्रहों के मध्य बैठे हुए हैं, जिसका प्रभाव पहले वाले से कुछ अलग फल यहाँ पर देखने को मिलता है। और वो इस प्रकार से है कि जिनकी कुंडली में शुक्र सौम्य ग्रहों के साथ में युति बना करके बैठा हुआ है, या दो ग्रह या तीन ग्रह या चार ग्रह हो सकते हैं, तो इस तरह की युति बना करके जिन पुरुषों की कुंडली में बैठा हुआ है वह जो है उनके जीवन में दो पत्नियों के योग बनते हैं। लेकिन वो किस प्रकार से बनते हैं? यहाँ पर व्यक्ति जो है किसी कारणवश, कारण का मतलब यहाँ पर है कि प्रेम के संबंध में आकर के, या तो प्रेम संबंध हो एक से अधिक पत्नी और उसमें जो है सर्वसम्मति जब कभी हो जाए, जैसे पत्नी की या घर वालों की, तब जो है एक पत्नी के रहते दूसरी पत्नी का यहाँ पर प्रेम संबंध होने के कारण, या फिर कई बार ऐसा होता है कि बच्चे पहली पत्नी से नहीं हो पाते तो पहली पत्नी के यानी कि सर्वसम्मति के कारण जो है दूसरा विवाह ऐसा व्यक्ति करता है, यानी कि दूसरी पत्नी को अपने जीवन में लेके आता है। तो यहाँ पर दो पत्नियों के योग इस कारण हो जाते हैं, या इसी में कई बार जो है कई वादा, कोई ऐसा वादा निभाने के लिए व्यक्ति ऐसे कदम उठाता है दूसरी पत्नी को लेने के लिए, या कई बार भला करने के लिए दूसरे का, किसी लड़की का, इस कारणवश किसी के प्रेशर में, घर वालों के प्रेशर में आकर के या अपनी पत्नी के ही कहने पर ऐसे व्यक्ति जो है दूसरी पत्नी को वर्ण करते हैं, यानी कि दूसरी पत्नी को अपने जीवन में आने देते हैं, दूसरा विवाह करते हैं। तो ये सब कारण हो सकते हैं जब शुभ ग्रहों के साथ जब शुक्र बैठा हो तो इस तरह के कारण बन करके जो है दो विवाह के योग यहाँ पर बनते हैं या फिर दो पत्नियों के योग ऐसे व्यक्तियों की कुंडली में बन जाते हैं जब शुक्र शुभ ग्रहों के साथ में, ज़्यादा से ज़्यादा शुभ ग्रहों के साथ में कुंडली में बैठा हो। ठीक उसी प्रकार से तीसरा योग यानी कि जो तीसरी कुंडली है, इसमें आप देखेंगे कि इसमें शुक्र की जो स्थिति है वो पहले दो कुंडलियों को जो हमने विश्लेषण किया शुक्र के माध्यम से, उनके मुकाबले इस कुंडली का फल बिल्कुल अलग है। ये तीसरी कुंडली जिन लोगों की होगी या यहाँ पर जो शुक्र आप देख रहे हैं, इस शुक्र की सिचुएशन के अकॉर्डिंग जिनकी कुंडली में शुक्र इसी तरह की सिचुएशन लिए हुए है, उनके जीवन में भी दो पत्नियों के योग बनते हैं, दो विवाह के योग बन सकते हैं। लेकिन यहाँ पर स्थिति, परिस्थिति बिल्कुल अलग है और यहाँ पर फल शुक्र के अलग है। वो इस प्रकार से कि जिनकी कुंडलियाँ इस प्रकार से हो, शुक्र इस प्रकार से बैठा हो कुंडली में, जैसे कि ज़्यादा से ज़्यादा क्रूर ग्रहों के साथ में बैठा हो, दो क्रूर ग्रहों के साथ में बैठा हो, एक के साथ बैठा हो, या तीन के साथ, चार के साथ, तो जहाँ पर सभी क्रूर ग्रहों के साथ में एक भी शुभ ग्रह नहीं है, सभी क्रूर ग्रहों के मध्य जब शुक्र किसी पुरुष का बैठ जाता है तो यहाँ पर शुक्र से संबंधित यानी कि दाम्पत्य जीवन या पत्नी का सुख यहाँ पर अलग हो जाता है, विफल हो जाता है, जिसके कारण जो है व्यक्ति को दो विवाह करने पड़ते हैं। और यहाँ पर दो विवाह करने का कारण शुक्र यहाँ पर रोल निभाता है कि शुक्र पीड़ित हो जाता है क्रूर ग्रहों के संबंध में आकर के और अपने फल को उसी प्रकार से देता है, जिसके कारण क्रूर ग्रह पीड़ित होकर के आ, या तो ऐसे व्यक्ति की पत्नी किसी दुर्घटना का शिकार हो जाती है पत्नी, या फिर लड़ाई झगड़े के कारण एक दूसरे से डाइवोर्स ले लेते हैं, या कोई मृत्यु के कारण पत्नी नहीं रह पाती इस शुक्र के प्रभाव से, क्रूर ग्रहों के मध्य में बैठने से शुक्र के, या फिर आ, किसी भी तरीके से यानी कि पत्नी का साथ में ना होना या दाम्पत्य जीवन यहाँ पर ब्रेकअप हो जाना उसका, पति पत्नी एक दूसरे से संबंध टूट जाना किसी भी प्रकार से, तो यहाँ पर जो है दाम्पत्य जीवन को आ, सुखी नहीं दिखाता शुक्र जब ज़्यादा क्रूर ग्रहों के साथ में, सारे के सारे क्रूर ग्रहों के साथ में जब बैठा हो, जो कि आप तीसरी कुंडली में देख रहे हैं। तो इस सिचुएशन में भी यहाँ पर दो पत्नियों के योग कई बार ऐसे पुरुषों की कुंडली में और जीवन में बन जाते हैं, दो विवाह ऐसे व्यक्तियों को करना पड़ता है। तो ऐसी कुंडली के मध्य जो है दोनों पत्नियां साथ में नहीं होती, बल्कि आ, एक चले जाती है या एक ख़त्म हो जाती है या एक के साथ डाइवोर्स हो जाता है, तब व्यक्ति जो है अपने जीवन में दूसरे दूसरी शादी करता है, दूसरा विवाह करता है। लेकिन कहने में तो यूं ही कहेंगे कि एक पत्नी थी जो चली गई, लेकिन अब दूसरी पत्नी है, तो दो पत्नियों के योग ऐसे व्यक्ति के जीवन में हुए। तो दोस्तों, ये तीनों प्रकार से हमने तीनों कुंडलियों का अध्ययन यहाँ पर किया शॉर्ट में। इससे अधिक यदि आपको जानना है तो आप हमारे इन नंबर्स पर कॉल करके आप अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाने के लिए, कुंडली एनालिसिस प्रेडिक्शन के लिए, उपाय जानने के लिए आप हमसे बात कर सकते हैं। इन नंबर्स पर कॉल करके, Whatsapp करके अपॉइंटमेंट अपनी कुंडली के लिए ले सकते हैं। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के जरिए, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।